दोस्तों, बुधवार की राच चुपके से किसी को बिना बताय रख देना, यहाँ पर एक लॉंग जीवन के हर कश्टों से मिल जाएगी। आपको तुरंत मुक्ति भगवान गणेश जी के आशीरवाद से आपके जीवन में होगी। धन की वर्शा और बन जाओगे। आप ध अधवार के दिन कर ले, तो ना केवल आपकी किस्मत आपका साथ देना शुरू कर देती है। बलकि आपका कोई भी सपना हो, वो अवश्य ही पूरा होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको लॉंग के उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन उपायों को ही होगा। इसी के साथ दोस्तों सच मानिये। आपके जीवन में आपको एक चमतकारी और पॉजिटिव बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों यदि आप किसी जोतिश के पास, पंडित के पास, एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं और अपनी परेशानी उनको बताते हैं तो वो जो भी आपको उपाय बताएंगे, तरीका बताएंगे। पहले तो आपका उसमें बहुत ज्यादा खर्चा होगा और आपका समय भी बहुत नश्ट होगा। किन्तु यदि आज आज आप इस वीडियो को पूरा अंत तक बिना स्किप किये देख लेते हैं और के उन उपायों को ठीक तरीके से समझ कर कर लेते हैं, जो सिर्फ आपको बुधवार के दिन दो-चार मिनट निकाल करके करना है, तो मान के चलिए, दोस्तों जीवन की सभी समस्याओं से आपको हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी। शायद ये बात आपको ना पता हो। दोस उसकी पूजा हनुमान जी महाराज के सामने सिध्ध हो जाए, वो जो भी उपाय हनुमान जी के सामने करें, उस उपाय का उसको तुरंत फायदा मिल जाए, तो उसको हनुमान जी के सामने लौंग के उपाय अवश्य ही करना चाहिए, उसको अपनी पूजा में हनुमान जी क सामने लॉंग का प्रयोग करना ही चाहिए लॉंग हनुमान जी को बहुत ही ज्यादा प्रिय होती है अब आप लोग यह बात अवश्य सोचेंगे कि आखिर लॉंग हनुमान जी महाराज को इतनी प्रिय क्यों है आपकी जानकारी के लिए दोस्तों बता दें लॉंग का जो आकार होता है वो हनुमान जी के गदा की तरह होता है इसलिए हनुमान जी महाराज को लॉंग बहुत ही ज्यादा प्रिय है जियोतिष शास्त्र में तंत्रशास्त्र में लॉंग के उपाए को सबसे अवल उपाए बताया गया है कहा जाता है कि लॉंग का उपाय यदि बुधवार के दिन मार्ग पर सही किया अनुसार किया जाए तो यह उपाय खाली जाही नहीं सकता है शायद यह बात आप लोगों को पता ना हो तो जितने भी तांत्रिक होते हैं वो जो भी टोना टोटका करते हैं उसमें लॉंग का प्रयोग ही करते हैं जैसे हम आपके वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं। लॉंग का प्रयोग यदि किसी पूजा में किया जाए तो वो पूजा सिद्ध हो जाती है। और दोस्तों यदि आज के इस छोटे से वीडियो को आप देखते हैं और समझ करके कि उन उपायों को कर लेते हैं जिसके बारे में हमारे वेद पुरान में लिखा हुआ है जो प्राचीन काल के समय के महा उपाय है। सच मानिये जीवन की समस्त तरह के दोहक समस्याएं दिक्कतों आपको हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी। आपका मंगल है आपका इतना साथ देगा कि जिस कारे को भी शुरू करेंगे उस कारे में सफल होंगे। बॉक्स में तुरंट का तुरंट लिख दीजिए। आपका विशेश करके ध्यान रखिएगा और अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया। वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहला उपाई जो हम आपको बताना रहे वो है धन प्राप्ती का महा उपाई। यह उपाई आपको पांच बुद्धवार करना है। पांच बुद्धवार का मतलब पांच सब्तह आपका मासिक भोजन नहीं कर सकते हैं। तामसिक का मतलब होता है शराब, मदिरा, गुटखा, पान, मसाला, मचली, अंडा, ये सब आपको छोड़ना पड़ेगा, मान आपके जीवन में धन आना बंद हो गया हो, धन आने के सारे रास्ते बंद हो गए कि जीवन में फिजूल खर्ची बढ़ गई है, और यदि आप च कांच बुधवार क्रिया अनुसार उपाय करना होगा, सबसे पहले बुधवार को सूर्यास्त के पश्चात आपको नहाना धोना है, कपड़े पहनने है, क्योंकि हनुमान जी महाराज को लाल रंग बहुत ही प्रिय होता है, अब आपको कुछ चीजें चाहिए होगी, जैसे आपको चमेली के तेल का दीपक चाहिए, आपको एक शीशी चाहिए, चाहे प्लास्टिक की शीशी ले लीजिए, चाहे कांच के शीशे ले लीजिए, एक लाल कपड़ा लेना है, आपको आधा भरना होगा, नमक, अब आपको हनुमान जी की प्रतिमा के सामने सूर्यास्त क पश्चात अपने घर पर बैठना है सबसे पहले चमेली के तेल का दीपक जलाएं लाल कपड़ा भी चाहिए कपड़े पर आपने जो लिए जिसने आधा नमक भरा है उसको रखिए अपने हाथ में दो लॉंग लीजिए हनुमान जी का भी इस मंत्र बोलिए भगवान हनुमान जी महाराज इनकी पूजा में जब भी एक हजार आठ एक सो आठ एक हजार एक सो आठ इस तरीके के अंक का प्रयोग किया जाए तो उस फायदा आपको तुरंत का तुरंत मिल जाता है अब आपने बीस मंत्र का जाप कर लिया इस दो लांग को इस शीशी में रख दीजिए अब आपको इस लाल कपड़े से इस शीशे को रखकर के पोटली बणानी है पोटली बनाते वक्त धागे का इस्तिमाल किया जाएगा इसी पोटली को तिजोरी में अलमारी में जहां भी आप पैसा का लेंदेन करते हैं, पैसा सोना जेवरात रखते हैं, वहाँ पर रख दीजिए, एक बुधवार को अपने यह उपाय कर लिया, दूसरे बुधवार को इस पोटली को निकालिये, शिक्षकों खोलिये, लौंग ह जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, धन पानी के सारे रास्ते खुल जाएंगे, साक्षात आपको हैनुमन जी का वो आशीरवाद मिलेगा, जिसके पश्चात आपके जीवन में आपको धन संबंधित परेशानी हो ही नहीं सकती है, तो दोस्तों इस बात पर सेक्षन मे तुरंत दीजिए, बजरंग बली की जय दूसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं, दोस्तों वो है घर की बरकत का महा उपाय, दोस्तों शायद बात आपको ना पता हो, आज का समाज एक ऐसा समाज है जो आपको कभी भी हंसता खेलता कूता नहीं देख सकता है, यद आपके घर की बरकत हो रही थी, उन्नती हो रही थी, घर की बरकत रुक गई है, उन्नती रुक गई है कि घर पर रोज लड़ाई जगड़ा, ग्रहकलेश हो रहा है, तीन बुधवार आपको यह उपाय करना होगा जो आपको हम बताएं, और यह उपाय करने के पश्चात लेकर के घर के हर कोने में एक सरसों के तेल का जलाना है और एक एक लॉंग डालना एक लॉंग डालने से पहले अवश्य बोल दीजिएगा तीन बुधवार यह उपाय कर लीजिए आपके घर पर जो भी नेगटिव शक्तियां थी उनका नाश हो जाएगा और आपके घर पर प आप चाहते हैं कि आपके व्यापार चल जाए तो एक महा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं देखिए यह उपाय आपको बुधवार की सुबह करना होगा बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों सुबह का मतलब सूर्यास्त से पहले आप कभी भी यह उपाय कर लीजिए औ आपको कुछ चीजें चाहिए होगी लाल कपड़ा चाहिए आपको ग्यारह लौंग चाहिए और पांच घोमती चाहिए किसी भी पूजा घर पर ये आसानी से मिल जाता है अब आपको ये सारी चीजें लें करके हनुमान जी के मंदिर जाना है सबसे पहले हनुमान जी के साम वो ओम हनुमते नमह का एक आठ बार जाब कर इस पोटली को हनुमान जी के दाई चरण से छुआए और अपने व्यापार स्थान पर ले जाएं। और आपके व्यापार चारों दिशाओं से आना शुरू हो जाएगा। मंगल ग्रह आपका साथ दें। तीन बुधवार या उपाय कीजिए जो आपको हम आपको बताने जा रहे हैं। और आपका मंगल ग्रह आपका साथ देना चालू कर देगा। पूर्व दिशा में बहा दीजिए तीन बुधवार ये बाएं कर लीजिए। तीन बुधवार के पश्चात मान के चलिए आपका मंगल ग्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा। यदि आप जौब के लिए इंटर्व्यू देने जा रहे हैं तो उस स्नान के पश्चात हनुमान चालिसा का कर और हनुमान जी की पूजा करके जाएं। आपको काम्याभी मिलेगी। हनुमत कृपा से आपके सभी तरह के भै दूर हो जाएंगे। आशा है कि आज की इस प्रस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। तो दोस्तों इस वीडियो को यही पर समाप्त करते हैं। मैं उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो में अंत तक बने रहने के आपका दिल से शुक्रिया हर हर महादेव।